नमस्कार, स्वागत है आपका Priyas Veg Kitchen में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झटपट से बन जाने वाली एक recipe, जो कि हम बस थोड़े से वेजिटेबल को ऐड करके और फटाफट से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो आज मैंने आपके लिए बनाया है schezwan fried noodles. तो schezwan fried noodles का नाम सुनते ही बच्चे हों या बड़े, बस उनके मुंह में पानी आने लगता है और लगता है कि कैसे फटाफट से ये बन जाए और हमारे सामने प्लेट रख दी जाए। तो बस चलिए फटाफट से हम भी बना ही लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसमें कौन-कौन सी वेजिटेबल को ऐड करके बनाया है। तो ये है एक बड़ा सा capsicum और यहाँ पे है हरा मटर जो कि हमने लिया है आधा कटोरी, एक प्याज बारीक कटा हुआ और ये गाजर हमने पतले पतले काट लिए हैं। यहाँ पे है तीन से चार चम्मच धनिया की पत्ती और ये है पत्ता गोभी छोटी कटोरी से एक कटोरी और यहाँ पे है लहसुन और दो हरी मिर्ची बारीक कटा हुआ और ये है schezwan चटनी जो कि हमने तीन चम्मच schezwan चटनी और एक चम्मच chilli saus को यूज़ किया है। और ये है noodles. noodles आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। ये हमने पैन में गर्म पानी चढ़ाकर इसमें नमक और एक चम्मच oil इसमें डाल दिया है और अब डाल देंगे हम इसमें noodles. पानी के उबाल आते ही पानी में हम इसमें डाल देंगे noodles. oil डालने से ये एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं, तो इसलिए हमने इसमें oil डाला है। और पानी हमने तीन से चार कटोरी इसमें डाला है एक पैकेट के लिए। तो चार कटोरी पानी हमने इसमें ऐड किया है ताकि ये अच्छे से डूब जाए और अच्छे से बॉयल होने के बाद ये हमारा करीब करीब हो ही चुका है। तो ये होने के बाद हम इसे छान लेंगे। एक बड़े से जाली वाली थाली में हम इसे छान लेंगे और छानने के बाद हम इसे ठंडे पानी से धो लेंगे। noodles को ठंडे पानी से धो देने के बाद वो एक दूसरे के साथ चिपकता नहीं है, इसलिए ठंडे पानी से धोना बहुत ज़रूरी होता है। तो बस noodles हमारे तैयार हो चुके हैं। देखिए ये बिल्कुल अलग-अलग दिख रहा है ना आपको, तो ये ठंडे पानी से धोने की वजह से है, तो ठंडे पानी से ज़रूर धोना चाहिए। अब हम चढ़ा लेंगे वापस से पैन और इसमें डालेंगे हम तीन चम्मच butter. तो ये एक चम्मच डाला हमने इसमें और दो चम्मच इसमें हम ऐड कर देंगे और कम आँच पर ही इसे हम मेल्ट करेंगे। तो धीरे धीरे करके हम इसे मेल्ट करेंगे। तेज़ आंच पर ये जल जाएगा butter, तो इसलिए आंच को कम ही रखें। अब हरी मिर्ची डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे हम लहसुन। तो हरी मिर्ची लहसुन के डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा चलाएंगे। इसमें किसी भी सब्ज़ी को हमें ब्राउन नहीं करना है, तो बस ये हमने थोड़ा सा चलाया और इसके बाद डाल देंगे हम प्याज। तो प्याज को भी हमें बस थोड़ा सा ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इसे भी ब्राउन नहीं करेंगे हम। तो ये हमारा प्याज भी हो चुका है, बस थोड़ा सा इसे भुनना है, ट्रांसपेरेंट होने तक हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो ये हमारा हो चुका है। इसके बाद हम डाल देंगे पत्ता गोभी। तो पत्ता गोभी हमने इसमें डालकर और इसे भी चलाते हुए हमें थोड़ा सा फ्राई करना है, मतलब वेजिटेबल की क्रंचीनेस बनी रहनी चाहिए। तो इसके लिए हमें बस थोड़ा थोड़ा इसे चलाना होगा सारी वेजिटेबल को डालकर। तो बस ये गाजर भी हमने डाल दिया। कितना खूबसूरत कलर दिख रहा है ना। तो गाजर भी इसके अंदर जा चुका है और अब हम डाल देंगे इसी के साथ capsicum. इसी के साथ capsicum डाल देंगे और capsicum डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे green peas. तो green peas हमने पहले से ही बॉईल कर लिए थे और बॉईल करने के बाद हम इसे चला लेंगे। तो बस ये रंग बिरंगी वेजिटेबल तो हमारी तैयार हो चुकी है और इसके बाद हम डालेंगे इसमें वेजिटेबल के भूनने के साथ ही हम इसमें डालेंगे चटनी। तो schezwan chutney हम इसके अंदर डाल देंगे। schezwan chutney के ही अंदर हमने chilli saus भी इसमें मिला लिया था और बस हमने chilli saus एक ही चम्मच यूज़ करा है और schezwan chutney तीन चम्मच। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये हो गया और इसके बाद हम डालेंगे इसमें नमक। तो नमक भी इसमें हमने ऐड कर दिया। नमक के ऐड करते ही हम इसे बस इन सबको एक साथ मिलाएंगे और मिलाने के बाद अब हम इसके अंदर डाल देंगे noodles. तो बस वेजिटेबल हमारी रेडी हो चुकी है और इसके बाद जाएगा इसके अंदर हमारा बॉयल किया हुआ noodles. तो noodles भी हमने डाल दिए और noodles को बहुत ही आसानी से हमें हल्के हल्के हाथ से इसे चलाना होगा। तो नीचे से ऊपर की ओर उठाते हुए हमने इसे चला लिया है। हो सके तो आप इसे दो स्पून की मदद से भी आप इसे मिला सकते हैं। मैंने एक ही स्पून को यूज़ करके बनाया है। तो बस इससे क्या होंगे कि ये बहुत ही अच्छे से मिल जाएंगे। तो बस ये हमारा रेडी हो चुका है और अब हम डाल देंगे सर्विंग प्लेट में, जो कि हमने सर्विंग प्लेट में डाल दिया है। तो देखिए ये हमारी schezwan chutney डालने से कितना खूबसूरत कलर आया है। तो हमारा noodles तो बिल्कुल रेडी हो चुका है खाने के लिए। तो फटाफट से आप भी बनाइए, कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी बनाई हुई recipe कैसी लगती है। और अगर मेरी बनाई हुई recipe आप मेरे साथ share करना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से देखते रहिए हमारी बनाई हुई recipe को, हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी बनाई हुई recipe कैसी लगती है। तो चलिए मिलते हैं फिर एक और नई recipe के साथ।